हेलो दोस्तों, तो आज हम लोग class10 का Subjective Question Answer start करेंगे। अगर आपको ऑब्जेक्टिव देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं साइंस और सोशल साइंस का। देखिए आज का हमारा पहला सवाल है, आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, पसंद आएगी वीडियो तो लाइक करिएगा, ठीक है। पहला सवाल है, उत्तल लेंस तथा अवतल लेंस में अंतर स्पष्ट करें। मैंने चार अंतर लिखा है, आप लोग को एग्जाम में मात्र तीन लिखना है क्योंकि यह लघु उत्तरीय प्रश्न है, ठीक है। पहला है, यह बीच में मोटा तथा किनारे पर पतला होता है, लेकिन अवतल लेंस बीच में पतला तथा किनारे पर मोटा होता है, ठीक है। उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं और अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं। इसमें वास्तविक तथा आभासी दोनों प्रतिबिंब बनता है, ठीक है, किसमें? उत्तल लेंस में। लेकिन अवतल में दोस्त केवल आभासी प्रतिबिंब बनता है। उत्तल लेंस का जो फोकस होता है वो धनात्मक होता है, लेकिन अवतल लेंस का जो फोकस है वो ऋणात्मक होता है। तो हमारा पहला क्वेश्चन पूरा कंप्लीट हो गया है। इसमें से आप किसी भी तीन अंतर को याद रखिएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा दूसरा है कि आंखों की समंजन क्षमता से क्या समझते हैं, अपना जवाब बताइए। तो देखिए इसका आंसर होगा कि जब मनुष्य कम या अधिक दूरी, यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि जब मनुष्य का नेत्र कम या अधिक दूरी की वस्तु को देखने के लिए उसका प्रतिबिंब अपनी आंख के रेटिना पर समायोजित करता है, यानी कि अपनी रेटिना पर बनाता है, तो उसे ही नेत्र की समंजन क्षमता कहते हैं। चलिए आप लोग समझ गए होंगे, ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए दूसरा क्वेश्चन ला रहा हूँ। चलिए तीसरा सवाल है, लोहे को जंग से बचाने के उपाय को लिखें। दोस्त मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत बार पूछा गया है। तो इसका जवाब होगा, ये तो मैं ऐसे ही बताया हूँ, लिखने का एक तरीका है कि लोहे को जंग से बचाने के लिए निम्नलिखित उपाय हैं, ये आप लिख सकते हैं। तीन उपाय है, पेंट करके बचा सकते हैं, दूसरा है ग्रीस या तेल लगाकर या कोई भी चिकना पदार्थ लगा करके, और तीसरा है यशद लेपन द्वारा। ये तो एक डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे बन जाता है कि यशद लेपन क्या है, तो लोहे पर जिंक की परत चढ़ाने की जो प्रक्रिया होती है उसे ही हम लोग यशद लेपन कहते हैं, ठीक है। ये तो डायरेक्ट दो नंबर में आपका पूछ सकता है कि यशद लेपन क्या होता है। चलिए तीसरा सवाल कंप्लीट हुआ, हम लोग चौथा देखते हैं। सूचक क्या है, एक सूचक का नाम बताना है हमें, ठीक है। चलिए इसका जवाब देखिए। चौथा का जवाब होगा, वैसा पदार्थ जिसकी उपस्थिति से अम्ल, भस्म और उदासीन विलयन का पता चलता है वह सूचक कहलाता है। आप इसका एक और परिभाषा लिख सकते हैं कि जो पदार्थ अपने रंग में परिवर्तन करके अम्लीय और भस्मीय की पहचान कराता है वह सूचक कहलाता है। जैसे मैं एग्जाम्पल में यहाँ पे तीन या चार एग्जाम्पल मैंने लिया है। देखिए लिटमस जो है वह भी एक सूचक है। लिटमस क्या करता है, लिटमस पत्र क्या करता है? अम्ल के साथ, अम्ल जो है वो नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, तो एक सूचक हो गया। मिथाइल ऑरेंज भी एक सूचक है, हल्दी और वेनिला ये भी सूचक है, ठीक है ना। हल्दी जो है वो प्राकृतिक सूचक है, ये आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है। पांचवा और अंतिम प्रश्न, आहार श्रृंखला क्या है, उदाहरण देना है हमें। तो किसी भी तंत्र में एक जीव दूसरे जीव को भोजन की क्रमबद्ध जो प्रक्रिया होती है उसे ही आहार श्रृंखला कहते हैं। जैसे देखिए, घास खा लिया बकरी को, बकरी खा गया, सॉरी यार, जैसे में देखिए घास बकरी ने खाया, बकरी को बाघ ने खा लिया, तो ये एक आहार श्रृंखला बन गया। जैसे घास को कीट ने खाया, कीट ने, कीट को खाया मेंढक ने, मेंढक को खाया सर्प यानी सांप ने, सांप को खा लिया गिद्ध ने, तो ये क्या हो गया, एक आहार श्रृंखला का निर्माण हो गया। दोस्त ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऑब्जेक्टिव देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।